कणकदानों और कणुआ सच है कणियल का आधार भड़कन भड़कन जुड़ा हुआ है शिक्षा का संसार प्यार भरोसा अदब कायदा जिसके पाये चार यह है घर परिवार ने बबुआ यह है घर परिवार अगार करिवार ॅध भरेमा मैं आठाटेस सभेस्टिड पकिर कोई यद्फ नामने आर दे खीड़ों पता है कि एर भूत प्रस्टिव पैर्म और प्रसफ्रीब कि पते तरहेस्टेन बॉस्टी पिञकते ऴस्तने ao अरे क्या है आराम दिला भजी चिलाती जाती है दिमा सुमते हो सुमते हो अरहाम कि आराम कियो चिला रहे है तुमने मेरे पीछे कैसा उद्धा रखा है इस तरह तो हम पाजगाउं बदनाम हो जाएंगे अरे बेटा यह अंदर के भेट तो अभी हम भी नहीं समझ पाए है है अरे बापू उसमें भेट क्या रहे गया है अरे बेटा एसी कैसी बाते कर रहा है मैं एक महीने के लिए घर से गई और तेरे पर निकला है अरे बालक है नहीं नहीं बाते सीखेगा है उपरे दुनिया ही सारी सश्वी वेलगाली होई कहीं रुकती ही नहीं अब नहीं किताब लेकर आही गया है देख लेते अरे उसमें डर काही काह है अर्ट की कोई बात नहीं क्या हुआ हमें खाएगी देने तो अभी अपने घर में एक जिंदा ने वला पकडा है मैं कभी किसी से डरती नहीं हाँ जब तुम अपने गाउब आपने घर पूरी सपेर होता रहती है तेरा वहां अधिक हो जी मेरे माइके के बारे में तुम कु अरे इतनी ज्यादा मत चला कर भागवां अरे बापु अब तो यह जगड़ा बन करो तो में किताब दिखाऊ ना ठीक है बेटा किताब तो में देख लूँ लेकिन मेरी आख उससे खराब ना हो जाए अरे मां किताब से ता कुछ नी होता है बल्कि किताब से दिमाग और अ बेटा यह अच्छा मॉरा ठो तूट अपना उफ्तंत्रमंत्र का चाहा आ वो निकाल हां आज होई जाया दोड़ु रहात तेरी इस किताब से निकाल अं अ आपता जैब करको यह जै करको से कबूतर हां है तो अ मुद्धर यह यह क हासे कभूतर हां से घर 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 गोश बॉ लिए आया है ना इस किताब में तुशन जानवर्म का जिक्र है अगा मैं किताब से जिखना पड़ेगा कि खरबूस्क्राइब होता है और गधा क्या होता है अरे बापु ऐसी बात नहीं है यह तो अक्षर ग्यान है शुरुआ यही से तो होती है जिसके सुरुआ थे घोड़े और गदे से हो उसका अन्त क्या होगा अमें जैसा वोलता हूं वैसे बोलो यह सब बाते बात में करेंगे मैं नहीं जाता कि बड़ा हो कोई मुझे अनपड़ो का बीटा लोकAST आसे डेना चर्वेच ने आथ किताब में घंढी बात नियुक this मैं मैं जो कहते हूं नुकान फुमां ठीक वसे इंड़िक वाया का से थी और कपूतर धांट। हाँ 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 रहते खर्गोर्साइड़ गराँ पार्गोर्साइड़ाँ इन का मिलेगा इन दो कर दो शाधिते कर दो अरे मेरे गां में नार्पतलाल चोधरी इक की छोड़ी बाद चलाएं तिके रुला दिया ना अरे मैंने क्यों रोलाया अरे मैं तो आधी जाते हु रहूँगा इतन की अधुख्वी होने की जरूबते है तुख्या पे पर जाए गया तुख्या कोई फरक नहीं पड़ता विन्दू तो पर्धान बन ही गया तुक है बुरा ना मानिया अरे मैं क्यों मानूंगा बुरा अरे ये मेरे बक्ते को ऐसे क्यों देख रहा है क्या कोई चीज छूड़ गई तेरी वोल तो निकाल के देदू मुझे तो इस पत्ते को देखके रोना आवे क्यों भाई क्यों रोना आवे तू नहीं समझेगा राजबीर यो दिल की बात है कोड़ाओ इसके खड़ाओ ठीक से बता पुराणी यादो का रेड़ा है अरे भाई ये क्या रेला पहले मेरा बाप्पू ऐसा ही बच्चा लेकर बज स्टेंड गया अरे वह तब पिचक गया बाकी तुष्चे को चुमगा दर्ड की दर्ड चिपकर रहा हमारी बच छूड जाएगी चल भाई राज अंदर छोड़ दिये अब बिंदू उड़े मिलेगा राजबीर इचे पैदल चला जाएओ बस से ना जाएओ कम से कम दो जिन बाद सही समावत घर तो पहुंच जागो कोड़ाओ खड़ाओ दुकान पर जा सीथा अब बिंदू मेरो तो सके बस तेंड पहुंच जा ठीक है जबाट ठीक है पहलवाल जी अब राजबीर कुछ दिन और रुख जाता तो बहुत अफ्छा लगता तो जाए ना अब क्या करें भाई वहाँ पर भी बहुत सारे काम है सारे गाओं को समालना है सारा काम मेरे यहां रहने से बिखर गया होगा एक बात है इस बार इलक्षन में खूब दू लुड़ी तौरान बहुत गजब का है अरे बाई राजिंदर बिंदु जीत गया तो मारी इज्यत बची लेकिन बिंदु है का मुझे इससे जरूरी बाते करने थी तो बैठा बाला अरे तो यह बैठा है अरे राजबीर आज़गा देख्ण अरे राजबीर आता बिल्कुल जोख दिया है अरे मैं तरसे ना राज हूँ और इस बीना बताये बिलमे चल ती तो यह बाहिए तो बाई मैं के था कि मुझे प्रदान बनाया ज़िवान देज दी बाद करी तूने अरह नहीं बिनुए तुझ लेगा प्रदान में खेत लीगा हूँ गालकूनी एक गूमता रहता है घर पे भी राकर रहे राजिंदर अब घर की तो बात तुझ दिमाग से इंगाल दे अब तो पूरा गाओं मेरा घर है क्यों राजबीर अब तो गाओं के सारे गर मेरे हैं एक एकर करके आरगर सबके घर में गुसेगा मेरा मतलब यह है कि पूरे गाम के जो लोग है ना उनकी परिशानी मेरी कहानी है अरे बावले तू कहीं कभी तो नहीं हो रखा ने राजबीर अरे कभी वो बने जो हार गया हो मैं तो दंके की चोट पर चुनाओ जिता हूं तो तो प्रमें तो अख क्यों कभी बनूंगा मेरी पतंग तो आमे फला फरूड़ेगी अच्छी बात ना रही अच्छी बात है पारास से उच्य बोल ले वोलते भाई राजबीर प्रतान अगर बोलना है तो उच्छा बोलो अरे उच्छा बोलने में कुछ पैसे थोड़ी लगते हैं तो ठीक है ब सबस्क्राइब और खालिया जाओं इस था फिसे के लिगाउंगा तो मैं क्यों बुरा करूं किसी कवाई मैं उल्टा सिता सोच श्था इन्दर इसके दिमान में तो गैरी राजडिती घर कर गई है रहे राजडिती नहीं भाई मेरा तो दिमादी बैठ गया है अब तो कोई मैंने बड़े बड़े लड़वाए लेकिन इस लेक्षर का जवान ने हरे भाई गाउ खेतली के प्रधान बिंदू एक अप्वार प्रधान ने देख लिया तो रहाजमीर भायवरा हो गया के परना तो मैंने आता ही नहीं मैं तो एक फोट्टू देखने के लिए अख़वार खरीता हूं और तो न जब से प्रधान बने आँ न एक अख़वार रोज खरी लो हूं रुत्वा पड़ता है एकवार ऐसे दबाके चलने में अच्छा अब तो इस गाहों का प्रधान बन गया अब जन्दी से जन्दी इस गाहों की बस्ववस्ता को ठीक करवा दे राजवीर चंता करने की तुझे कोई जरूती नहीं जब अगली बार आगाना तो यहां रेलवे लाइन बच्छी होगी समझगे ना बारस सरकार से सिती बात चल रही है क्यो राजिंदर छोड़ सारी बात तु तो राजवीती की ब आ तो कंसा तरे पास निंग सकता तो मारा दिल तो यह चाहे है लेकिन अप्तु जब डूजा लेवार बसांकी चाल चाल शाल चाल के बाइट को एक ठूश लेगा प्रधान जा लेगा है रेकिन हागा हैस को अब युद्नू अध्या निया फिक प्रधार लेज़ा लेजा ल स्टेटस रिपोर्ट के मताविक इस काउं में तक्रीवन लोग अनपढ़ है और प्राउर सिक्षा के अंतरगत सरकान ने बहुत सारी युजने मनें मगर इस गाउं के लोग उसका फाइदा नहीं उठा पाएं सर आप बिल्कुल ठीक फर्मा रहा है यहां का पूरा माहल पहलवानी है यहां के लोगों की यह सोचे कि पढ़ाई लिखाएं से लोगों का शरीर बादिमाग कमजोर होता है तुम सौफ इसी ठीक कह रही हो मगर इत जारी है यहां के लोग अखड जरूर है लेकिन मन के बहुत भोले हैं और हमारी योजना चालू होने में थोड़ा समय लगेगा समय की तो कोई बात नहीं है मगर आप कल की बात लिलो कल एक सजन मुझे मिले तो मैंने उनसे का भाई आप पढ़ना नहीं चाहते तो नहीं प्रिती बाड़ी गव भैस यह कौन देखेगा शकुंद्ला हम लोगों को नहीं योजना तियार करनी पड़ेगी जिसके तहत हम इन गाउन वालों को पढ़ाई लिखाई की तरफ ग्रेरित कर सके सार मेरा प्रयास जारी है और भगवान ने चाहा तो गाउन का प्रधान बि यहां दोना थेक है ओके सी यू है राम सिंग राम सिंग और राम सिंग कहां हो तूम राम सिंग यह चिठी आज आई इस चिठी पाद दस दिन पहले की डेटश डली हुई है दाकिया चिट्ट्ट्रिक हमाले चिठी को आने में इतना समय कैसे लग अब यह बात तो मेडम दाकिया बाबो भी बता सकते हैं मैठ हमारे गाउं में शादी की चिट्थी बच्चे के जनम दिन पर मिलती है क्यों क्या कभी किसी ने शिकायत भी नहीं की अब शिकायत करने के लिए लिखना पड़ना तो आना चाहिए न है कौन करेगा शिकायत बैसे हमारे गाओं के लोग अपने मसले आपस में बेटके सुझा लेते हैं क्या इन अब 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 भरो सा रखो फद्लू भाई साथ ठीक हो जाएगा अब यह गलती तो किसी से भी हो सकती है ना लेकिन जलती ने तो मेरे बच्चे की जाने ही लेली अदिकादर भाई आप देख नहीं रहे था कि इसका टेट हुआ कैसे चक्की की तरह उच्छाल मारा था पता नहीं क्यों इसको यह उल्टी ती दिवाई क्यों पिला दी वो कादर खां का लड़का बता रहा था कि भावी ने तवाई तो ठीक दी थी लेकिन हां वो यह पढ़ना भूल गई कि दवा की मियाद खतम हो गई तो यह कहता हूं का दिर भाई कि ऐसी दवाई इस्तवाल करने की क्या जरूरत थी कि जिसको पढ़कर पिलाना फड़े अगर पढ़ना ही था तो भाईया कोई मतर पढ़ देती है वो इसकी दुश्मन थोड़े ही है है और फिर यह दवा की शीशी तो तुम खुद पिछले साल लेकर आए तो मेरा बाद जा आया था बाहर से आओ जी काबिला का है वहाँ काबिल कैसे है वह सवाल का जवाब भी मुझे को देना पड़ेगा तो इसका जवाब देने के लिए क्या दूसरे गाउं से लोग आएंगे यही तो हमारी कमजोरी है अगर इस दुन्या में आप जीना है तो हमको पढ़ना ही पढ़ेगा कादर भाई ऐसी अब शकून की बात रात नहीं की न早प करते हो आप उड़ी। मेरा कृटि म refuse ओता है ठीक है तो देल मत करो ऐसा करते हैं कि इसको गश्बौ के अस्मकिताल दिखा लेते हैं ठीक है जैसा है ठीक है लेकिन पहले रहा बच्चा ठीक richa nach engineering जाया कदर बाई आदा वाजबल भाई क्या हुआ फजल भाई सब खेरियत तो है बच्चे को उसकी मान ने कोई गलत दवाई पिलाती है जरा दवाई तो बताओ दिखाना खादर भाई दिखाना अरे ये तो पुरानी दवाई है तो पिरा बच्चा गया सब रखो वजलों भाई कितनी दवाई पिलाई थी रुखताना ओर्खताना अरे भाई बहारा हूँ डेखो ला ये क्या पूछ रही है बताए इनको आके जी कही है क्या बात है आपने ये दवाई कितनी पिलाई थी जिद्धी शीशी में रुखी थी अरे ये क्या कर दिया अरे घबरानी कोई बात नहीं है तो मेरा बच्चा नहीं बचेगा क्या सब रखो सब ठीक हो जाएगा अगर आप लोग थोड़े बादी पड़े लिखे होते हैं तो कभी ऐसा नहीं होता अब क्या करें पहले इस बला से चुट करा भिले तो आगे अपनी फूल सुधार लेगे एक काम कीजिए आप इसे पंखे के नीचे लेटा दीजिए उससे क्या होगा चार पांच घंटे कुल ठीक हो जाएगा जी हाँ पहलोग जिस सही कहते थे कि आप लोग सच मुझ पर जादू करने नहीं नहीं फजलु भाई ऐसी कोई बात नहीं है दरसल यह जो दावा पिलाई है यह हलके बुखार वाक खांसी कि इसमें थोड़ा नशा भी होता है अरे बच्चे को नशा क करवा दिया अरे यह क्या जुल्म किया रुखता नहीं क्यों डाटते हैं फजलु भाई यह नशा कोई बुरा नशा नहीं है यह तो ऐसा है जैसे खाने के बाद नीन आ जाती है इन्होंने ज्यादा दवाई दे दी जिस बज़ा से बच्चा हलका बेहुशी में है घबरानी कोई बात नहीं है आप इसे घड़ दो घंटे में पानी पिलाते रहे हैं हम अपनी बेहुकूफी में पढ़ाई लिखाई को भला पुरा कहते रहें लेकिन यह तो फूद तुफा निकला जो अल्ला के नाम के बाद सबसे बड़ा है हम कसम खाते हैं कि आज से हम सब पढ़ा हुआ करीम हमें रास्ते में मिल गया और उसने हमें सब कुछ बता दिया वन्ना परेशान हो जाते हैं शहर जाकर लोग आपकी नासम जी का फायदा उठाकर आपको लूट लेते हैं खैर जब आख खुली तभी सवेरा है अच्छा हम चलते हैं खुदा हाफिज खुदा का लाख लाख शुक्र है काधिर भाई कि सही वक्त पर हमको पढ़ाई लिखाई कि एहमियत पता लग गई इचना ने तो कती बरबाद कर दिया तायलवान तीन कनस्तत देशी घी पी गए और दो बोरे मखाने चट कर गए कती बरबाद करके दर दिया दादा अगर आपका होता हो अगर आपका होता हो जिन पहलवानों ने आपका घी पिया है एक एक ने लंबा कर दूं रहे मैंने खाड़ा छोड़ा है कोई गदा ठोड़ी ने चोड़ दी इप्पी ऐस से सुच्छले दा मारों कि फफेर के दर दूं पहलवान जी आप दुख्याने बाव अब आपको शोबा नहीं देख ली रे दुख्या प्रदान मनने के बाद मेरे पहर में क्या बेरी पड़गी बोल जो मोलज कर जाओंगा अरे प्रदानी प्रदान के लिए और पहलवानी पहलवान के लिए समझ गया ना इन दोनों में में लहीं हो सकता बंदू अब तू अ इजद्दाराद नी बन गया है अब दादा इजद वाली बात तो यू है कि मैं किसी से उदार मांगने जाओं वो बिना किसी ना नुकुर के मुदार दे दे तो तो है मारी इजद ने तो हो गया न फजीता क्यों हमारे पास्ता सूई कमी है रे दादा समझते नहीं आप पर तो करने पड़ती है ना उसका एक और तरीक्का है एक और तरीक्का है दादा के बोल रहा है यू बोल लेंदे इनने भी बोल रहे दुखिया तुम उस्ताद जीसा अपनी एक टांग तोड़वा लो अगर पूरा गाव देखने आया तो समझ लो इजद और नहीं तो फजीत का फजीता दादा क्यों रहे मैं इतना गिर गया हूं कि अपने छोटे बाए बिंदू के अधी तोड़ूंगा पहलवाल जी आप तो सिरफ मालिस करोगे अधी तो अपने आपी तूड़ जाए कि जैसे पहले तूड़ते हैं दादा जब सही चुनाओं मेरे साथ रहा है ना गणाई तेज हो गया है सारे के सारे मेरे गुरू से क्यायों और तूभी तो इदर दर जामर्जी भासन देता फिर तो बिंदू अपने जल्वे इदर दर ना भिखरा कर चुडिया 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 चुगलिया करे अब देखो दादा बात तो आपकी सही है पर बाशन तो अब खुलम खुला ही होगा समझे ना बिंदू ने आज तक कोई कान छुपा चोरी नहीं करे खुलम खुला कर रहा है मैंने तो दादा यहां तकी गाउं के छोटे-छोटे बच्चे है ना वभी खुलम खुला ही पीते हैं देख बिंदू अपनी जबान ने थोड़ी ल हो गया है तो दादा जाओं के आजा और के करेगा अच्छा दादा जाओं के तुम हुआ है माया मारे घर में किताब यह तो बहुत जिल्म हो गया यह तेरी इतनी हमात के तु किताब पड़े है अच्छा गलती हो गई अब पड़ाई करने की चोटी तो मैं क्या करूँ तो तू कह रही है तू कह रही है यह तो यह भी भूल गई कि तेरी आंके पड़ाई की वज़े से खराब हुई है अरे ना ना पड़ाई से कुछ नहों है वो डॉक्टर के रहा था कमजोरी की लों में हाँ आज मनने पता चला आज फूटा यह फोड़ा तो पड़ाई की वज़े से अंदी नहीं हुई ना इसलिए तो पड़ाई को पुरा नहीं मानती अब जो बाट ठीक है इसको ठीक समझने में कोई बुराई ना है तू पहले यह बता तू यह किताब लाई कहां से अरे वा कमली है ना उसकी सहेली मूर्ती से इसका मतलब वो पक्का बुमार हो गई होगी अरे ना ना कमली तो कह रही थी कि वा डॉक्टर बनेगी गर में कोई ना कोई बागल तो जरूरू और यह उसके घर में तो नहीं पड़े हैं तो मनने अब पता चला कि वो लोग भी साजिश में शामिल हो गया है साजिश अच्छा छोड़ो अब तो सारा गाव पढ़ने को तैयार हो गया है इसमें कुछ तो अच्छी बात होगी ना पढ़ाई ना होने की वज़े से मेरी बच्ची को दवा नहीं मिली और उसे फोल लियों हो गया पर इसमें पढ़ाई कहां से बीच में आ गई रेजिंदर वह कुछ मत कह तो वह साही कह रही है अनपढ़ होने के कारण सर्मिंदा होना पड़े बहुत बेज़ती होए हम दस्कतना कर सकते हैं उठा लगाना पड़े लोग हसे है खाली खूब सार अप्पिसा जमा करना अब भर पेट रोटी खाना है काफी नहीं इंसान के लिए जिनावर नहीं आदमी पढ़ना लिखना बहुत जरूरी है मेरे भाई पढ़ाई के टोटके को तो हम पढ़ाई से ही तोड़ेंगे रहे आज तो तो अरे सपुन तो तू यहां बेठी है मैं पता निए तो यहीं आकर बैट लेकिन तुम यहां कैसे रहे तो बताई है तो सही मैं तरो को डूंटा तो यहां आया हूं मुझे वे दुखिया ने बता है कि तुम चुनाओ जीत गया मुबारक हो मुबारक नहीं बावली आज मुबारक नहीं आज तो कंग्रेश लेट कर कंग्रेश लेट वाइक बात बता ही है तुगाँ चोल कर क्यों गई थी किसे ने दम कि दी तरह को अरे उसका एक बार तू नहीं बता दे उसकी खोबड़ी मैं रच कार के उसके जंडे पार दूंगा मैं अरे मुझे तो सरकार ने बदली किया था क्योंकि उन्हें ऐसा लगता था मेरी अकेली जान वो खत्रा हो सकता है तो ठीक है सरकारी है सही तो एक बार इशारा करते हैं बढ़ जाओ अब तो ग्राम परदान लूँ में ग्राम परदान अदिक्ट अब तो पावर जो है न समाले नहीं समझ रही बिंदू कभी कभी इंसान को प्यार से भी काम लेना चाहिए जब मैंने प्यार से काम लिया तो क्या मिला मुझे बोल ला तू अकेला पन अरे सब छोड़के चले गई तो तुम लोग मुझे शयद यही हमारी सजाती हमारे कस्मत में यही लिखा था तुम चाहो तो आज भी आज भी मैं तुम्हारे साथ हूँ वरना याद रखना सकुंतला चारो तरफ चमकारा सा उप्थेगा मेरी आख का ध्यान रखना लेकिन हमारे किसमत में अभी भी एक दीवार है मुझे मालू कि आदनी को अच्छा या बुरा काम करने से कभी नहीं रोकता और मज़ेगी बात देख इनको मालू होता है कि अच्छे बुरे में फर्क क्या है समझे रहा बात को यह तरह जाने का बात मैंने समझा है चल मैं पने मात्थे से अगर अनपर होने का दाग मिटा दूँ तो क्या तुम मुझे मेरी सकुंतला लोटा देगी बिन्दू मुझे बहुत खुशी हुई है कि तुमने पढ़ाई के महत को समझा और उसे अपनाने की कोशिश की यही तुम्हारी शकुंतला है यानी मेरी इच्छा काल ठोक के मूझ एठ के अकडबा कड़ एठा कदा भांज के सीना फुना के भुटनों के बन बैठा लठा लठे दियारी है पर कहीं तो कुछ है खटका वित्यादान के बिनार बबुआ मंदिल पे जा अच्छा मंदिल पे जा अच्छा वफादार नहीं मसल्म मचली अच्छर में है सार अच्छर में है सार गाव पेच को और उठा पटक भी शिक्षा से लाचार भया ये है घर परिवार त्रे बबुआ ये है घर परिवार आप